नमस्कार, आज की रेसिपी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आटे के हेल्दी गुलाब जामुन। आप देख सकते हो कितने बढ़िया बने हैं और चाशनी इसके अंदर तक अच्छी सी सेट हुई हुई है और बहुत ही मीठे स्वादिष्ट गजब के हमारे गुलाब जामुन बने हैं। तो मैं चाहूँगी कि आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसमें ज़्यादा कोई भी इनग्रेडिएंट्स नहीं लगते हैं और बहुत ही इजीली से ये बन भी जाएंगे। तो आज की वीडियो को फुल देखिएगा और आप अपने घर पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो बहुत ही इजी है और हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हो तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। गुलाब जामुन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये 500 ml दूध और इस दूध को हम एक कढ़ाई के अंदर डालेंगे और गैस पे टिका देंगे। गैस का फ्लेम हाई करेंगे और दूध में उबाल आने तक इसको बॉईल होने देंगे। उबाल आने के बाद कंटिन्यूसली हम इसको चलाते हुए पका लेंगे जब तक कि दूध की जो कंसिस्टेंसी है वो गाढ़ी नहीं हो जाती है। जैसे 500 ग्राम का 200 ग्राम दूध जब तक नहीं होता है तब तक आप इसे पका लें। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये सिर्फ 200 ग्राम रह गया है और दूध भी थोड़ा गाढ़ा हो गया है। और ये मैंने पैकेट वाला दूध यूज किया है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे आटा। तो ये गेहूं का आटा है जिससे कि हम रोटियां बनाते हैं। तो मैं एक एक चम्मच करके यहाँ पे आटा डालती जाऊंगी जब तक कि हमारा जो बैटर है वो गाढ़ा नहीं हो जाता तब तक। और गैस का फ्लेम मैंने अभी बंद कर दिया है। पहले हम आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद में हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। तो अभी आप देख सकते हो गैस का फ्लेम बंद है और इस तरह से हमें आटे को पहले मिला लेना है, यानी डो को थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा कर लेना है। तो लगभग तीन चम्मच गेहूं का आटा मैंने इसमें मिला दिया और मैंने गैस का फ्लेम भी ऑन कर दिया है। एक मिनट में इसको पकाऊंगी और इसके बाद मैं इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। मैं थोड़ा सा मुझे यहाँ पे हल्का सा थिन लग रहा है इसलिए मैंने थोड़ा सा आटा वो डाल दिया था। अब इसको ठंडा होने देते हैं। जब तक ये ठंडा नहीं होगा तब तक ये गाढ़ा नहीं होगा। ठंडा होने के बाद ये ऑटोमेटिकली गाढ़ा भी हो जाएगा और इसके हम बॉल्स भी अच्छे से बना पाएंगे। ध्यान रखें बॉल एक भी क्रैक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गुलाब जामुन की बॉल अगर क्रैक हो जाती है ना तो गुलाब जामुन भी है ना क्रैक हो जाते हैं। तो अभी हमारा जो बैटर है वो ठंडा हो गया है तो हम इसको निकाल लेते हैं किसी प्लेट के अंदर। अगर आपसे बैटर थोड़ा सा नरम रह जाता है तो आप उसके अंदर थोड़ा सा मैदा मिला सकते हो, आटा मिला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे हमारा बैटर जो है बिल्कुल ठीक है, ना ये थिन है ना ये थिक है। तो इसी तरह का हमें बैटर चाहिए गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो इसको मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब हम इसको पहले चम्मच की सहायता से अच्छे से मैश करेंगे, थोड़ा सा चिकना करना है इसको। और उसके बाद में हाथों पे थोड़ा सा घी लगा करके और इसके अच्छे से लोई सी कर लेंगे।
ध्यान रखिए, अगर आपके दूध में चिकनाहट ना हो तो एक चम्मच घी डालना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जब हम इसका डो बना रहे होते हैं तो आप एक चम्मच घी डाल दीजिएगा, क्योंकि डो जो है थोड़ा सा चिकना होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैदा और एक पिंच, मतलब एक चिमटी बोल सकते हैं जिसको, तो एक पिंच मैंने यहाँ पे ये जो बेकिंग सोडा वो डाला है। बिल्कुल से ज़रा सा डालना है आपको। हमारी एक चिमटी कितनी होती है बस उतना ही डालना है। और इससे लगभग हमारे पंद्रह से बीस गुलाब जामुन के लगभग बन जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक चम्मच घी डाल दिया था और थोड़ा सा अब इसको चिकना कर लेते हैं। तो लगभग डेढ़ चम्मच यहाँ पे हमें घी की ज़रूरत होगी इस डो के अंदर। तो डो को अच्छी तरह से चिकना करना है। तो मैंने इस तरह से हथेली के पंजे से इसको मसल मसल करके और बिल्कुल चिकना कर लिया है। ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी होती है क्योंकि मेरे एक बार में एक दो जो गुलाब जामुन है ना वो क्रैक हो गए थे, क्योंकि वो ऊपर से स्मूथ नहीं थे, चिकने नहीं थे, इसलिए क्रैक हो गए थे। और क्रैक होने का कारण भी यही होता है। गुलाब जामुन क्रैक क्यों होते हैं? क्योंकि अगर आपके गुलाब जामुन ऊपर से स्मूथ नहीं होंगे तो क्रैक हो जाते हैं। अब देखिए आटा कितना चिकना हो गया ना बिल्कुल से। तो इस तरह से आटे को मसल मसल के चिकना कर लें। इसके अंदर लगभग आधी दूध की मात्रा है और आधी ही आटे की मात्रा है। यहाँ पे मैंने मिला लिया है दाना इलायची, जो badi elaichi आती है ना उसके दाने हैं निकाले हुए, और badi elaichi के दाने आप इस तरह से मिला लें। और इतना जो बैटर आप देख रहे हो, इस बैटर के अंदर सिर्फ एक चिमटी यानी एक पिंच हमें मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो मिलाना होता है बस। अब हम इसको, इसकी एक लंबी लोई बना लेंगे। पहले इसको लंबा लंबा ऐसे बेल लेंगे और इसके बाद इसके बराबर बराबर में बॉल्स बना लेंगे और उसके बाद इसको लंबा लंबा शेप लगाएंगे। तो इस तरह से पहले दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं और फिर एक भाग के हम जितने भी पीस बनते हो हम बराबर बराबर की लोई कट कर लेते हैं। आज मैं आपको ये लंबे लंबे गुलाब जामुन बनाना बता रही हूँ। इनका शेप मुझे बहुत अच्छा लगता है, चमचम जैसा शेप होता है इनका, चमचम से साइज़ थोड़ा छोटा होता है। ये देखिए कितना अच्छा, मतलब अच्छा लुक लगता है, एक नई रेसिपी लगती है और देखने में भी अच्छा, खाने में भी अच्छी लगती है। और मैंने है ना इन गुलाब जामुन को दो दिन रखने के बाद और फिर गरम करके खाया, बहुत ही अच्छे लगते हैं। गरम गुलाब जामुन की जो रेसिपी होती है ना, बाद में आप उसको थोड़ा सा हल्का सा गर्म करके भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मैंने एक साइज़ की सभी लोइयाँ कट कर ली है और जैसे मैंने एक आपको बना करके दिखाया है, वैसे ही सारे गुलाब जामुन का शेप हम बना लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो सारे जो गुलाब जामुन के मैंने पीसेज कट कर लिए हैं और दूसरी ओर मैंने चाशनी टिका दी है तो मैंने यहाँ पे चीनी ली है, लगभग 300 से 400 ग्राम चीनी ली है और इसके अंदर मैंने पानी डाल दिया इतना इतना ही ढाई सौ एम एल। और अब हम इसको बॉईल करेंगे, एक उबाल आने तक बॉईल करेंगे, उसके बाद लगभग दो से तीन मिनट तक हम इसको पकाएंगे। और नेक्स्ट में दूसरी तरफ हम घी भी टिका देते हैं कढ़ाई के अंदर, तो क्योंकि मैं इसके जो गुलाब जामुन है वो घी के अंदर बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो घी की जगह तेल भी यूज कर सकते हो और जो वनस्पति घी आता है डालडा वो भी यूज कर सकते हो, उसमें भी जो गुलाब जामुन बढ़िया बनते हैं। और यहाँ पे मैंने देसी घी यूज किया है क्योंकि घर के लिए बना रहे हैं तो अच्छी क्वालिटी होती है तो बढ़िया रहता है। और देखिए प्रोसेस अच्छी होगी तो अच्छे ही बनेंगे। तो ये मैंने घी डाल दिया है, घी को हल्का हल्का गर्म करना है।
तो आप देख सकते हो चाशनी जो है रेडी हो गई है।
और दूसरी तरफ हमारी चाशनी प्रिपेयर हो गई है, तो हम इसके अंदर डाल देते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर।
तो हम इसके अंदर इलायची पाउडर डाल देते हैं। तो ये मैंने इलायची पाउडर लिया है और ये मैं इसके अंदर डाल देती हूँ।
और अगर आप चाहे तो यहाँ पे केसर भी डाल सकते हो, चार पांच पंखुड़ियाँ मैंने नहीं डाली है। और इसको ठंडा होने के बाद मैं इस एक इस तरह का डब्बा लूँगी और डब्बे के अंदर मैं चाशनी को डाल दूँगी, क्योंकि गुलाब जामुन जो है ना पूरे बिल्कुल डूबे हुए रहने चाहिए चाशनी के अंदर। अगर डूबे हुए नहीं रहते हो तो वो चाशनी अच्छे से नहीं पीते, इसलिए मैंने ये डब्बा लिया है और इस डब्बे के अंदर चाशनी को ट्रांसफ़र कर दूँगी। और जैसे ही हमारे गुलाब जामुन तैयार होंगे हम चाशनी में डिप कर देंगे। तो चाशनी तैयार है, ये इसका फ्लेम बंद कर देते हैं, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, उसके बाद डब्बे में डाल देंगे। चाशनी की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, सिर्फ चिपचिपी चाशनी है, एक तार की चाशनी इसे में नहीं चाहिए। इस तरफ हमारा घी भी गर्म हो गया है और हमारे जो सारे गुलाब जामुन है वो बन करके रेडी है। तो हम एक एक गुलाब जामुन करके इसके अंदर फटाफट में सारे के सारे डाल देंगे। पहले एक पीस डाल के देख लीजिए, बबल्स आ रहे हैं तो सारे के सारे फटाफट में डाल दीजिए। फिर है ना कढ़ाई के दोनों जो कढ़ाई के तले होते हैं, जो हत्ते होते हैं ना जिन्हें हम पकड़ते हैं, उन हत्तों को पकड़ करके थोड़ा सा हिला दीजिए कढ़ाई को। और ध्यान रखिएगा जब आप कढ़ाई लेना तो हत्ते वाली ले, और जो नीचे जो पैंदा होता है ना वो मोटे पैंदे वाली ले, तो आपके गुलाब जामुन बढ़िया बनते हैं। बड़ा बर्तन होता है ना तो गुलाब जामुन को सेकने में बनाने में बहुत अच्छा रहता है।
तो यहाँ पे हम देख सकते हैं आप कि गुलाब जामुन हल्के हल्के फ्राई हो रहे हैं और एक दो गुलाब जामुन नीचे से थोड़े से डार्क हो गए क्योंकि जैसे ही एक दो स्टार्ट की जाते हैं ना, उनको ज़्यादा हीट लगती है, उसके बाद में सबको बराबर में हीट लगती है। तो आप देख सकते हो इनका कलर चेंज होना शुरू हो गया है गुलाब जामुन का और ये बहुत ही अच्छे से बैक हो रही है। मैंने बिल्कुल गैस का फ्लेम स्लो कर दिया है और स्लो गैस पे हमें इसको कंटिन्यूसली 20 मिनट तक मैंने इन्हें पकाया है। 20 मिनट पकाने के बाद इनका कलर बहुत अच्छा हो जाता है और यहाँ पे भी देखिए मैं आपको बता देती हूँ, एक दो गुलाब जामुन है वो क्रैक हो गई हैं, बाकी सारे के सारे बहुत बढ़िया बन रहे हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया ना इनका। इसी तरह से आपको बिल्कुल स्लो गैस पे पकाना है और इस तरह के जब ये बिल्कुल सारे के सारे गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इन्हें निकाल करके और चाशनी वाले डब्बे में सीधे डाल दें। चाशनी ध्यान रखें ठंडी नहीं होनी चाहिए, अगर ठंडी हो गई हो तो आप उसे थोड़ा सा गर्म कर सकते हैं। मेरी तो चाशनी अब भी अभी बनाई हुई है, दस मिनट हुई हैं, बिल्कुल डब्बे के अंदर गर्म है तो मैं सीधा निकालूँगी इनको और डब्बे के अंदर ट्रांसफ़र कर दूँगी। तो ये डब्बे में मैंने चाशनी डाल दी है और इसी तरह से सारे गुलाब जामुन है डब्बे के अंदर डाल देंगे। गुलाब जामुन को डब्बे के अंदर लगभग हम, हमें दो घंटे तो रखना ही होगा। दो घंटे रखने के बाद ये चाशनी पी करके बिल्कुल से अच्छे से तैयार हो जाएँगे। तो मैं आपको इनको निकाल करके, काट करके फिर दिखाऊँगी कि कितने बढ़िया बने हैं। तो अभी हम इसको ढक्कन लगा करके रख देते हैं दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद देखिए हमारी जो गुलाब जामुन है, देखिए कितने बढ़िया इनका कलर है, कितना अच्छा चाशनी पी करके ये तैयार हो गए हैं। अब मैं आपको एक गुलाब जामुन को कट करके भी दिखाती हूँ कि कितने बढ़िया बने हैं और जो चाशनी है वो कितनी अच्छी इनके अंदर में गई है, एकदम से सॉफ्ट है, एकदम से बढ़िया बने हैं। तो ये देखिए हमारे गुलाब जामुन कितने बढ़िया है। तो इसी तरह से आप भी आटे के हेल्दी गुलाब जामुन अपने घर पे बनाइएगा। ये शेप भी गुलाब जामुन का बहुत अच्छा लगता है, लुक में अच्छा लगता है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर कमेंट करें और वीडियो पे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल में हम आपको बहुत ही अच्छी अच्छी डिश, बहुत ही नए तरह की अच्छी डिश और इजी से बनाई जाने वाली डिशें बताते रहेंगे। Thanks for watching. आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.